Hello guys, most welcome back to our YouTube channel Gyan with Sachin. तो दोस्तों, आज की इस कंप्लीट वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं पॉलिटेक्निक छात्रों के लिए एक बड़ी अपडेट के बारे में। पॉलिटेक्निक छात्रों के लिए बड़ी अपडेट में U.P. Scholarship 2023-24 है। U.P. Scholarship 2023-24 के वितरण में एक बड़ा बदलाव आप सभी को देखने को मिलेगा इस बार, चाहे वो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हों, चाहे वो सेकेंड ईयर के हों, चाहे वो फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स हों, सभी को स्कॉलरशिप इस बार 2023-24 में डेफिनेटली मिलने वाली है। इसका साक्ष्य प्रमाण मैं अभी आप सभी को इस वीडियो के अंतर्गत दिखाने वाला हूं न्यूज कटिंग के माध्यम से, और आप सभी को दो तीन चार बातें मैं आप सभी को इस वीडियो के अंतर्गत बता दूंगा जो आप सभी को ध्यान में रखना होगा, और वीडियो को अंत तक आप सभी जरूर देख लीजिएगा। अभी नए स्टूडेंट्स हैं, अभी अप्लाई नहीं हो रहा है फॉर्म, अभी सिर्फ लिंक आ गई है और एक्टिव नहीं हुआ है, तो आप सभी के पास इन तीन कामों को करने का मौका है, तो जरूर से जरूर कर लीजिए। खास करके फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स अभी ध्यान से वीडियो को देख लीजिए। पाँच मिनट के अंदर ही सारी चीजें मैं वन बाय वन क्लियर कर दूंगा जो आप सभी के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। तो जल्दी से बताता हूं आप सभी को कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आप सभी के लिए क्या रहने वाला है। देखिए, सबसे ज्यादा आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है कि आप सभी अपने आधार से अपने आधार से अपने बैंक को जरूर लिंक कर लें, वरना आप सभी की स्कॉलरशिप नहीं आने वाली है। दूसरा, अपने आधार से आप सभी को मोबाइल नंबर जो भी आपका ओटीपी आता है, खास करके ये फर्स्ट ईयर वालों के लिए है, जरूर लिंक कर लें। ये आप सभी के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप सभी का अब आधार वेरिफिकेशन होता है। ठीक है, बाकी आप सभी के अप्लाई करने के प्रोसीजर में कोई भी बदलाव नहीं आएगा। जैसे आपके इलेवेंथ ट्वेल्थ में होता था वैसे आपके U.P. Polytechnic Scholership में होगी। फर्स्ट ईयर के बच्चे ट्वेल्थ और टेंथ का नंबर डालते हैं, और जो सेकेंड ईयर के बच्चे हैं वो फर्स्ट ईयर का एनरोलमेंट नंबर डालते हैं और फर्स्ट ईयर का मार्क्स फिल करते हैं। आप सभी को किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। जो भी अमाउंट होगा आप सभी के आधार, जो बैंक से लिंक आधार वाला बैंक वाला जो है आपका अकाउंट, उसी में आप सभी का पैसा जाने वाला है। फिलहाल आज की न्यूज कटिंग को देखते हैं आप सभी के साथ। न्यूज कटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है कि बैंक के झंझटों से नहीं रुकेगा वजीफा। तो आपके बैंक के झंझट से वजीफा नहीं रुकने वाला है। इसका क्या मतलब है, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर दिया गया है कि चालू शैक्षिक सत्र में गरीबी की रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों के छात्र छात्राओं को प्रदेश सरकार की ओर से दी जाने वाली छात्रवृत्ति एवं फीस भरपाई की योजना बैंक खातों में धनराशि हस्तांतरण में पेश में आने वाली दिक्कतों से मुक्त कर दी गई है। आप सभी को पता है कि 2023-24 में इलेक्शन होने वाला है, जिसका बेनिफिट आप सभी को मिलने वाला है कि आपकी स्कॉलरशिप नहीं रोकी जाएगी। उसी को लेकर के भारतीय रिजर्व बैंक एजेंसी जो है वो आपके पेमेंट को लेकर के क्या कर दी है, ऐसा कोई सिस्टम बना दी है जो पेमेंट ट्रांजैक्शन फेल होने की जो गुंजाइश है वो बिल्कुल खत्म हो गई है। ठीक है, इसको लेकर के उन्होंने अपडेट दिया है और जो भी अमाउंट होगा बैंक खाते आधार जो सीडेड होंगे उन्हीं को मिलने वाला है। हर हाल में छात्रवृत्ति व फीस भरपाई की राशि मिलेगी जिनके बैंक खाते आधार सीडेड होंगे, और जो आवेदक अपने ऑनलाइन आवेदन में आधार सीडेड बैंक खातों का ब्यौरा दाखिल करेंगे, ठीक है, उनको बिल्कुल स्कॉलरशिप इस बार मिलने वाली है। और आप सभी को बता दूं कि इलेक्शन के माहौल की वजह से देख लीजिएगा यहाँ पर चेंजेस कितने बड़े आ गए हैं। पोस्ट मैट्रिक 9.5 लाख, 7 लाख, 3.86 लाख और 1.72 लाख प्री मैट्रिक सामान्य। और बजट देखिएगा तो बजट 880 करोड़, 500 करोड़, 82 करोड़ और 30 करोड़। तो भरपूर बजट आपको इस बार देखने को मिलेगा। और अगर आप सभी गलती नहीं करते हैं और फर्स्ट अटेम्प्ट में सब कुछ कर देते हैं तो आपकी स्कॉलरशिप आपके खाते में बिल्कुल डेफिनेटली पहुंच जाएगी। मैं आप सभी को बता रहा हूं, क्योंकि आप सभी को पता है कि इलेक्शन का माहौल है और उत्तर प्रदेश जैसे बड़े राज्य को पहले टारगेट किया जाता है, जिससे आप सभी की स्कॉलरशिप बिल्कुल अच्छे ढंग से आ जाएगी। बाकी आप सभी को अभी अपने आधार से अपने बैंक को लिंक कर लेना है, मतलब जो भी है, और अपना आधार जो है मोबाइल नंबर से जो भी वेरीफाई होता है आपका वो भी करेक्शन करा लेना है, जिससे आपको कोई भी प्रकार की दिक्कत ना आए। बाकी किसी भी प्रकार की दिक्कत आती है तो आप सभी ज़रूर बताइएगा। और अब मैं बात करता हूं कि आपकी यूपी स्कॉलरशिप जो है वो कब तक आवेदन की जाएगी। तो मान के चलिए कि आपकी स्कॉलरशिप जो है वो 15 दिसंबर तक जरूर आवेदन करी जाएगी और आपकी स्कॉलरशिप जो है वो आपको फरवरी और मार्च के महीने में देखने को मिलने वाली है। ठीक है, लास्ट ईयर जो स्कॉलरशिप आई थी हमारी वो आई थी अप्रैल के महीने में, लास्ट अप्रैल तक, लेकिन इस बार फरवरी और मार्च के महीने में आप सभी को स्कॉलरशिप देखने को मिल जाएगी। तो ये थी आज की कंप्लीट अपडेट। आप सभी को जैसा इन्फॉर्मेशन रहा है जरूर बताइएगा कमेंट करके। तो मिलते हैं एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, tata, love you all, take care.